तो कैसे आप अपनी पीपीटी फाइल में excel sheet इंक्लूड कर सकते हैं, कोई कॉपी पेस्ट का झंझट नहीं है, आप सीधा इंक्लूड कीजिए। कैसे होगा, आइए शुरू करते हैं ये ट्यूटोरियल वीडियो। बहुत काम की वीडियो है और बहुत काम आएगी आपके। डेस्कटॉप पे ये सेल्स रिपोर्ट के नाम से पीपीटी है, ये हमने खोली, ये हम पेज आ गए, सेल्स रिपोर्ट के नाम से पेज है। इंसर्ट पे गए मेन्यू में और ऑब्जेक्ट पे क्लिक किया, ये पेज खुल गया। इसमें आप क्रिएट फ्रॉम फाइल पे क्लिक करेंगे, उसके बाद ब्राउज पे क्लिक करेंगे, इसके बाद आप हमने ये टेस्ट फाइल एक्सएलएस बना रखी है, एक डेमो फाइल, ये हम सेलेक्ट करेंगे, हमने कर ली। इसके बाद हम नीचे लिंक पे चेक मार्क करेंगे, उसके बाद आप डिस्प्ले एज आइकन कर सकते हैं। नीचे चेंज आइकन के ऑप्शन है, आप चाहे तो आइकन चेंज भी कर सकते हैं, हम नहीं करेंगे, हमने वही रखा है। ओके किया, ओके करने के बाद ये देखिए ये आपके पीपीटी के पेज पर आ गया है आइकन। आइकन को आप प्लेसमेंट कर दीजिए जहाँ भी आप सेट करना चाहते हैं। उसके बाद ये हमने लिख लिया रेफरेंस, रेफरेंस अब ये आ गया फाइल। इसके बाद आपको जाना है एक्शन पर, ऊपर एक्शन में जाने के बाद आपको क्या करना है, एक्शन पे क्या होना चाहिए, आप ऑब्जेक्ट एक्शन में आकर इसे स्क्रॉल डाउन करेंगे, ओपन पे क्लिक करेंगे और इसे कर देंगे ओके। इसका मतलब आपने सेट कर दिया है, अगर कोई क्लिक करे तो ये ओपन हो जाए। कैसे होगा अब हम आपको दिखाते हैं। इसके लिए आपको F5 करके फुल पेज पे आना पड़ेगा। उसके बाद रेफरेंस पे जब आप क्लिक करेंगे, ये देखिए खुल गई है एक्सेल। अब ये जितनी बड़ी एक्सेल हो, ये हमने एक टेस्ट फाइल बनाई है, जितनी भी बड़ी एक्सेल होगी वो खुल जाएगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं, और आप इजीली किसी भी excel sheet को अटैच कर पाएंगे अपनी पीपीटी में।